वेलकम प्यसके अंड़िट सर पर मैं संदोस्तर आपका स्वागत करता हूं तो दोस्तों हमने गुरूब डी के कुछ इनपॉर्टेंट रेखागर के कोश्चन लिए हैं तो उसको आज हम देखेंगे तो अगर आज तक अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि गुरूब डी से रिलेटेट मैं की जितने भी प्रीवेस के कोश्चन आया हुए थे हम उसको इसे चैनल पर डिसकस करेंगे उसके बाद फिर आपका रिजनिंग का भी डिसकस करेंगे तो चलिए इस वीडियो को स्टाट करते हैं तो द सभी कोड़ों का माप ज्यांत कीजिए म падा क्या दिया ह् ररीजिवा ? सबेंगे में कोड़ों का हुआ इंटकर पास पा टिक है । तो आई आप साल करते हैं थो खोता है यह तो आप लोग जानत ही है कि एक थिरुश के कि तीनसी्और तो कोड़ों का योग यह तीनों कोड़ों का योग कितना होता है 180 होता है 180 ऑसके बाद देखिए इसको क्या करेंगे है इसमें क्या करेंगे 3x 3 x 3 x 4 x 5 x इसको क्या कर देंगे वाले टकी क्या होसित कर देंगे ठीक है तो इसको तो 12 से काटिए तो क्या कटेगा 12 कर निम 12 बारा पंचे उसके बाद यहां पे देखिए 12 उसके बाद 6 बच गया उसके बाद 12 25 यानि क्या आ गए 5 यानि एक्स की वैलू क्या गई 15 आ गई उसके बाद जो हमने एक्स यहां पर रखा है 3x 4x 5x तो इसी में x की value रख दीजिए तो value यहां पर x की value रखेंगे तो यहां पर 3x है तो 3 गुड़े में 15 हो जाएगा तो यहां पर पहला क्या जाएगा 5-10 15 15-45 इनि पहली के आजएगी यहां पहला कोण 15 इसका उसके बाद देखिए यहां Core इन्हें पर 5-15 575 पर यह गया गया और यह इंगल यह यह और एक यन और यह यह और तो आप चलिए इसी लबजों में हम देखते हैं अपना दूसरा कोश्चन क्या है यदि एक विरित के छह बराबर भागों में बाटा जाता है तो बने हुए प्रत्य कोड़ों का माव ज्याद कीजिए इसको क्या किया गया है छह बराबर भागों में बाटा गया है अब बताइए एक विरित की वैलू क्या होती है कितने हंस के बराबर होती है क्या करेंगे यह 306 बराबर भागों में बाटना है तो अब इसको काटिए तो 636 चचाप शाटिस यानि साथ हो जाएगा यानि परतेक कोड़ों का मान कितना हो जाएगा लगानिगे तो अब यह वह गया आपर इसकों को से होगे कैसी सॉल्व करेंगे आए देखते है मैं इसके निया है आकिरती में यानि यह दूसरा एंगल ABE कितना है 80 और एंगल DBE कितना है 50 उसके बाद एंगल BCE का मार्ड क्या होगा इसे हमें पता करना है अगर फिगर दिया हो फ्रेंट्स तो जादा नहीं बस एक सेकंड का सवाल है देखिए कैसे इसकी बार्ट करेंगे इसको और इसको करेंगे तो नहीं हो जाएगा 30 प्लस अब यहां पर 80 और 50 तो कितना हो जाएगा 30 इतना जाएगा उसके बाद प्लस इसमें कितना एंगल और काउंट कर दें कि वानेटी के इक्वल हो जाएगा तो इसकी वैल्यू क्या जाएगी यहां से 20 आ प्रेंट्स ट्रेंग यहां पर 30 इसकी वैल्यू हो गई आपचास और पचास और सी आट पांत तेरा कितना हो गया 130 इसके बाद यह क्या हो गया 130 पलस 30 क्या हो गया 110 उसके बाद आगर 20 को कउंट कर देंगे तो 180 के पराबर आजाएगा तो यह नहीं यह एंगल सब्सक्राइब करना है जिसमें से दो कोड़ों की वैलू एक सतर है एक तीस है तो फ्रेंट्स एक आप जानते हैं एक ट्रेंगल की वैलू तो यहां से देखिए यहां पर क्या है सतर और 40 क्या हो जाएगा 110 उसके बाद अगर किस्तना सतर करतेंगे तो यहीं कितना होगा सतर है तो यह हमारा कोश्चन नमर कितना है पाचवा है कैसे हम विदिन टू स्कंड में सॉल्फ करेंगे देखिए पहले तो हम आपको मैठ बना यह उसके बाद दिखाएंगे आपको कैसे विदिन फाइब सेकंड टू सेकंड में सॉल करेंगे तो दिखिए पहले हम कोश्चन को पढ़ते हैं एक समकोर तिरबुज के कड़ लंब से चार सेंटी मीटर लंबा है और जो आधार से चार सेंटी मीटर लंबा है यानि एक क्या है एक समकोर तिरबुज है हमने एक समकोर तिरबुज बना लिया है उसमें क्या है कर्ण लंब से चार सेंटी मीटर लंबा है यानि पहले क्या है जो यह लंब है लंब से यह कर्ण क्या ह भी के बाद करने इढ़ी देखिए पर जो अधार से चो में सब्सक्राइब चार से मेरी एक मेरी criticizing. ऊधर उपलाऊ है यह भी ऊचाइब हो सब्सक्रास अब हो जाएगा ईसके बाद का स्कॉइर का लार का स्क्रे सब्सक्राइब कर दोनु दोनु थो चाइन के योग के बराबर होता है यानि स्कॉइर da means k are plus b2uciones का स्कॉइर जानों फान। लंज रखेंगे तो देखिए अब एक्स प्लस एड का स्क्वाइर अब देखिए एक्स फोर एक्स का स्कॉरी ठीक है है इसको solve करेंगे यहां पर x square a plus b के whole square पर x square plus 64 प्लस प्लस यहां पर टू भी यह हो जाएगा 16 x यह हो जाएगा उसके बाद इसको a plus b के whole square पर तोड़ेंगे यहां पर यह होगा x square plus 16 plus 2 2 और यह क्या हो जाएगा 2 multiply x multiply तो यहां पे यह तो यह यह जो समान समान दोनों तरफ अगर प्लस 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 में तो तो रहेगा तो यहां पर यह प्लस यक्स इसको और इसको यह जो चोट देखिए चौर सट्थ माइनस सोोला हो जाएगा फ्लस सोला यक्स और यहां पर यहन्य क्या है चञ चादी षाट टि याँ नहीं अट्रयतए खोलगा तो इदर राट इस खोल जाएगा उसके हग और जबत इसकलip हैस वह जाएगा अब अब यहां 16 में से 8 जाएगा तो 8 यक्स बचेगा ठीक है उसके बाद यहां पर यक्स स्कॉयर है अब क्या करें इतने को इस साइड ले आए तो यक्स स्कॉयर यक्स स्कॉयर उसके बाद यह बाद माइनस फॉर्टी एट बराबर जीरो यह हो गया उसके बाद देखें इसको अब दुई घात समी करण पर तो देखिए एक कॉंसेट बताते हैं इसको साल्व करने के लिए आप इजली साल्व कर लेंगे जैसे बारा चॉप कर तालिस यानि अगर बारा मेंसे चार को माइनस करे फ्रीन आप भाएं होता है यहां बराबर अब देखीए क्या अगर यहां भीप्रीत होजाएगा यह प्लस में हो जाएगा उसके बाद चार आएगा इधर फार चुकर 40 तो यह हो जाएगा क्या क्या है चार्व हो जाएगा ठीक है तुब यहां से आगई झाला आगई ठीक है क्योंकि यांगी जो नहीं डीनिड तो तो यहां पे बेस की पूछा तो तो बारा आजाएगी जो क्या हो जाएगा हमारा अधार की लबाई की गर्लक कीज़े तो बारा वारा आंसर हो जाएगा ठीक है तो आज इसे ही अब solve कर सकते हैं अभी इतना solve किये थे यहीं क्या करते आप इसको solve करते जल्दी से उसके बाद यहां पर तो आज की वीडियो में बस इतना ही अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब पर दीजिएगा लाइक करिएगा सेयर करिएगा और कमेंट तो हैंड में पसंट करिएगा तो वीडियो कैसा लगा यह मुझे करके